फ्लोरीन का प्रिपरेशन हो गया था ना? ठीक है ना? देखो ये पहला वाला। मिला सबको? क्लोरीन का प्रिपरेशन ठीक है? इसमें सबसे पहले तो डेकेंस प्रोसेस याद रखना है, ठीक है? वो एक इंपॉर्टेंट है। H C L plus O two C U C L two के प्रेजेंस में, वो याद रखना। बाकी सब रिएक्शंस आप जानते ही हो M N O two plus H C L वाला, ठीक है? उसके बाद अच्छा ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला, chlorine plus water H C L और एच सी एल ओ देता है, और एच सी एल ओ में थोड़ा सा सनलाइट गिरने से वो नेसेंट टॉक्सिन देता है, इसीलिए क्लोरीन वाटर एक ब्लीचिंग एजेंट है, क्योंकि ये नेसेंट टॉक्सिन देता है और इसका ब्लीचिंग एक्शन का कारण ऑक्सीडेशन है और ब्लीचिंग एक्शन परमानेंट है, ठीक है। जबकि SO2 का ब्लीचिंग एक्शन क्या था? SO2 का bleaching action was temporary, clear. ये रिएक्शंस हैं। NH3 एक्सेस में लोगे तो N2NH4Cl बनेगा, Cl2 एक्सेस में लोगे तो NCl3HCl बनेगा। क्लोरीन वाटर एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो बहुत सारे रिएक्शंस हैं। SO2 plus Cl2 plus H2, SO2 को ऑक्सीडाइज कर दिया, Na2SO3 को ऑक्सीडाइज कर दिया, I2 को ऑक्सीडाइज किया, ठीक है, वो सब पूरे रिएक्शंस हैं। देखो यहाँ तक कोई डाउट, यहाँ पर यहाँ तक कुछ होना नहीं चाहिए, कोई खास बात नहीं है, ठीक है। हम्म। उसके बाद ये वाला एडिशन रिएक्शन में CO plus Cl2 मिलके COCl2 COCl2 को बोलते हैं फॉस्जीन, पॉइजनस गैस है, और SO2 और Cl2 मिलकर के SO2 Cl2 बनाएगा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हम लोग आएँगे ब्रोमीन का प्रिपरेशन पर। ब्रोमीन का प्रिपरेशन देखो क्या करके आता है। ब्रोमीन का प्रिपरेशन सी वाटर से ही किया जाता है। सी वाटर में ज्यादातर तो NaCl मौजूद है, लेकिन थोड़ा सा NaBr भी मौजूद है अलॉन्ग विथ NaCl, ठीक है। तो आप क्या करते हो, आप Cl2 गैस को पास करते हो सी वाटर, ठीक है। Cl2 गैस को जैसी सी वाटर के थ्रू पास करोगे, वो Cl2 Br minus को ऑक्सीडाइज करके क्या बना देगा, Br2 और Cl minus Cl2 Br minus को ऑक्सीडाइज करके Br2 और Cl minus बना देगा। हम्म, रुकना। हम्म, भेज रहा हूँ रुकना। देखो। जैसे ही तुमने ये पास किया, ठीक है? देखो ध्यान से। Br2 gas को जैसे ही तुमने वो काम किया है Cl2 plus Br minus Br2 बना है। Br2 gas को फिर पास किया गया है Na2CO3 से। Na2CO3 Br2 के साथ रिएक्शन करके क्या किया है? देखो यार Na2CO3 basic medium है, आप लोग को मालूम होना चाहिए हेलोजेंस जो है बेसिक मीडियम में क्या करते हैं? डिसप्रपोर्शनेशन तो NaBr plus NaBrO3 plus CO2 बनाया है। और अब इसी NaBr NaBrO3 में वापस जब HCl डाल दिया, बेसिक मीडियम में डिसप्रपोर्शनेशन किया था, एसिडिक मीडियम डालोगे तो वापस वो लोग Br2 दे दिए। ठीक है? मतलब Br minus और BrO3 minus acidic medium में Br2 बना दिया, इसको बोलते हैं कम प्रोपोर्शनेशन। देखो यहाँ तक कोई डाउट है पूछो। जितना भी यहाँ तक है कोई डाउट है तो पूछो।
सर वो बी आर टू तो पहले भी बना ही था ना तो वापस
हाँ बी आर टू हाँ हाँ यस बी आर टू जो पहले बना था उसका रीजन ये रहता है कि वो सब गैसेस फॉर्म में बनते हैं। तो जो गैसेस फॉर्म में चीजें कलेक्ट नहीं करते हैं प्रिपरेशन करते समय because it is difficult to collect those gases या कंट्रोल those gases कुछ वेपराइज होकर के चले जाएँगे। उनको बी आर टू को प्लस ट्रांसपोर्टेशन ब्रोमीन बन तो गया बट ग्लासेस में है तो उसको थोड़ा स्टोर करने में डिफिकल्टी आता है। तो हम लोग क्या करते हैं, उस जो बी आर टू जो बना है उसको तुरंत एक सोल्यूशन फॉर्म में लाते हैं because in liquid form it is easier to store. तो उस Br2 को तुरंत उसने एब्जॉर्ब कर दिया एक सोल्यूशन के अंदर, पूरा ब्रोमाइड में कन्वर्ट कर दिया और उसके बाद जब वो HCl डाला, तब जो Br2 बना है, ठीक है, वो तुम्हारा लिक्विड फॉर्म में। और बोलो कोई डाउट है किसी को? ठीक है। देख लो एक बार। अच्छा फिर से वही है रिएक्शंस आपको देखने पड़ेंगे। ब्रो ब्रोमीन के रिएक्शंस एकदम क्लोरीन जैसे हैं। Br2 भी एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। रिएक्शंस याद रखना है Br2 plus H two S H B R plus S B R two plus N A two S O three वो भी वही करता था ऑक्सीडाइज ये भी ऑक्सीडाइज करेगा N A two S O four H I को ऑक्सीडाइज करके I two F E S O four को ऑक्सीडाइज करके ferric sulphate N H three को ऑक्सीडाइज करके N two K N O two को ऑक्सीडाइज करके K N O three exactly same properties as that of chlorine कोई अंतर नहीं। देखो यहाँ तो कोई डाउट है। ठीक है?
सर वो डार्क रेड लिक्विड किसके लिए लिखा है?
ब्रोमीन ब्रोमीन के लिए।
Yes, sir.
ठीक है? देखो यहाँ तक कोई डाउट है तो देखो। रीडिंग करिए, जितना स्लाइड भेजा हूँ स्टार्टिंग से देखो, कुछ अगर डाउट है। डाउट क्या होगा? रिएक्शंस है, फिर भी एक बार रीडिंग कर लो, ताकि यू आर एबल के साथ में। पहले फ्लोरीन का प्रिपरेशन हो चुका, क्लोरीन आया, आयोडीन सॉरी ब्रोमीन, क्लोरीन के रिएक्शंस, ब्रोमीन के रिएक्शंस। ठीक है?
Sir H reducing agent का काम कर रहा है यहाँ पर।
कौन से रिएक्शन में?
सर पहले जो पहले स्लाइड्स में है ना डीकन्स प्रोसेस वाले।
हाँ उसमें M N O two oxidising H C L yes C L minus से जा रहा दूसरा रिड्यूसिंग।
ओके।
ठीक है? अच्छा अब देखो। तुम लोग का डी और एफ़ स्टार्ट हुआ कि नहीं? डी और एफ़ मेटलर्जी
नो सर
इस वीक लगा भी नहीं है डी और एफ़ मेटलर्जी का।
नहीं सर सॉल्ट एनालिसिस ही खत्म नहीं हो रहा। वो सर बहुत स्लो चला रहे
क्या यार, जल्दी जल्दी खत्म, मैं तो जल्दी सिलेबस अब तो मैं तो भाग रहा हूँ जल्दी जल्दी। अब तो यार, अब अभी और लेट करेंगे तो तो लोड हो जाएगा। कि ऑलरेडी अब आ गया दिसंबर का एंड होने वाला अब तो नेक्स्ट वीक अच्छा फिर देखो। देखो आयोडीन का preparation K I plus M N O two plus simple फिर से देखो आयोडीन का प्रिपरेशन में पहले तीन तो आपको याद ही रखने हैं। के आई में एम एन ओ टू के बारे में एक चीज़ हमेशा नोट कर रहे हो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। के आई को ऑक्सीडाइज करता है आई टू में एच सी एल को भी ऑक्सीडाइज कर दिया सी एल टू में। तो थोड़ा सा एम एन ओ टू तो एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। ठीक है? K I plus C L two वाला रिएक्शन आप देखे ही हो। क्या करता है आई माइनस सी एल टू को? C L two I minus को ऑक्सीडाइज करता है, खुद C L minus Y two बनाता है। हम लोग पहले ही कर चुके हैं। C U S O four plus K I क्या करेगा? C U S O four plus K I पहले सी यू आई टू और के टू एस ओ फोर और यही सी यू आई टू फिर C U two I two और आई टू में टूट जाता है। ठीक है? उसके बाद आता है preparation from salt petre. Chile salt petre याद रखना एन एन ओ थ्री को बोलते हैं, इंडियन सॉल्ट पीटर के एन ओ थ्री को बोलते हैं। अब इसमें क्या होता है देख लो, कैसे प्रिपेयर किया जाता है वो देख लो। देखो देखो इसमें लिखा हुआ आयोडीन का मेन सोर्स NaIO3 है, ठीक है। ये नेचर में स्मॉल अमाउंट्स में बनता है, लेकिन NaIO3 मिलता किसके साथ है? NaNO3 के साथ। मेन सोर्स आयोडीन का NaIO3 है। This is found in nature in small amounts along with NaNO3।
सबसे पहले क्या करते हैं? NaNO3 को क्या बोला जाता है? चिले सॉल्ट पीटर यही है बेसिक कंपाउंड यही है, लेकिन इसके साथ ही NaIO3 मिलता है, उसको देखो क्या करते हैं? पहले क्रिस्टलाइज करते हैं। Now crystallization is is a technique to separate तो उससे नहीं जाना है सर क्या हुआ। आप जैसे ही क्रिस्टलाइजेशन करते हो, आप NaNO3 और NaIO3 को सेपरेट कर लेते हो। ठीक है? तो जो NaIO3 आपको सोल्यूशन में मिलता है, उसमें आप NaHSO3 add करते हो HSO3 minus तो मैंने रिएक्शन आपको लिख दिया है NaIO3 और NaHSO3 मिल करके बनाएगा। सबसे पहले वो जो पूरा आयोडेट आयन के फॉर्म में जो आयोडाइड है, उसको पूरा आपने कलेक्ट कर लिया in form of iodide I minus और इसी में वापस सेकंड रिएक्शन में यही दोनों मिलकर के एसिडिक मीडियम में वापस I2 बना देते हैं। तो ये I2 आपको मिल जाता है, ठीक है? So what is the preparation this is from Chile saltpetre तो फ्लोरीन का प्रिपरेशन मॉइजन प्रोसेस क्लोरीन का प्रिपरेशन डेकेंस प्रोसेस और बहुत सारे अलग से दिया था। K M four plus H C L K two C R two seven plus H C L M N O two plus H C L P B three O four plus H C L देख लेना। ब्रोमीन का रिएक्शन सी वाटर में सबसे पहले क्लोरीन पास किया तो उसमें जितना भी ब्रोमाइड है उसको ब्रोमीन कर दिया, लेकिन उस ब्रोमीन को तुरंत Na2CO3 में डाल दिया Na2CO3 में डिस्प्रपोर्शनेशन कर जाएगा because वो बेसिक मीडियम है। और वापस उसमें जब H plus डाला तो वो Br2 बन गया। ठीक है? उसके बाद कौन सा काम बचा तुम्हारे पास? ब्रोमीन के बाद आयोडीन। अब ब्रोमीन के रिएक्शन देख लेना, आयोडीन का प्रिपरेशन तीन तो ऐसे वाले हैं और चिले सॉल्ट पीट। क्लियर है? अच्छा रिएक्शंस में सबसे इंपॉर्टेंट तो पहला ही रिएक्शन है Na2S2O3 plus I2 NaI plus Na2S4O6 उसके बाद KClO3 plus I2 KIO3 plus Cl2 फिर HNO3 plus I2 H2O plus NO2 plus HIO3 ठीक है? देखो यहाँ तो कोई डाउट
Sir,
हाँ बोलो।
so can you please repeat the uh, last equations you said right now?
Na2S2O3 plus I2 NaI plus Na2S4O6 KClO3 plus I2 KIO3 plus Cl2 NHNO3 plus I2 H2O plus NO2 plus HIO3 ठीक है ना?
Yes, sir.
ठीक, आगे बढ़े।
अच्छा रिएक्शंस देखो H2S H2S के साथ तो हमेशा प्रोडिक्शन कर सकते हो यार। H2S हमेशा सल्फ़र में जाता है और HI उसको बस थोड़ा सा ऑक्सीडाइज करने वाला कौन था? फ्लोरीन था शायद। वही उसको SF6 पहुँचाया था, बाकी कोई है? नहीं है। I2 starch को ब्लू कलर करता है। NH3 और I2 के साथ एक कंपाउंड बनता है NH3.NI3 this is highly explosive खैर, इसके बारे में उतना आप नहीं सुनोगे। आप एक कंपाउंड NCl3 के बारे में सुनोगे। NCl3 yellow colour का एक्सप्लोसिव लिक्विड है, याद रखिएगा। NF3 बहुत स्टेबल है, बाकी जितने हेलाइड्स हैं NCl3, NBr3, NH3, NI3 सब अनस्टेबल है। थोड़ा सा अगर स्टेबल है तो NF3 ही है और एक बहुत वीक बेस है इन सभी में। रीजन क्लियर ही होगा because of minus I effect of fluorine. तीन तीन फ्लोरीन अगर लगे होंगे तो एन का लोन पेयर बहुत वीक बेस होगा। So NF3, NCl3, NBr3, NI3 सबसे स्ट्रॉन्ग बेस कौन सा होगा? The strongest base will be N, sorry, weakest base will be NF3. Last line भी इंपॉर्टेंट है। I2 ऐसे तो पानी में इनसॉल्युबल है, लेकिन ये Ki के एक्वस सॉल्यूशन में डिसॉल्व करके क्या बनाता है? KI3। कैसे? ये K plus I to नहीं होगा, Ki plus I to होगा। चेंज कर देना उसको, that is not K plus I two, that is Ki plus I two. उसको चेंज करिएगा, नोट कर लेना यहाँ पर, ठीक है ना। Ki plus I to मिलकर क्या बनाएगा? Ki three. Basically I minus I two के साथ मिलकर के बनाया है I three minus, और I three minus का शेप आप लोग को मालूम ही होगा, लीनियर। तो तुम्हारा के आई जो है आई माइनस आई टू के साथ मिलकर के I three minus बनाएगा।
ठीक है, बोलो कोई डाउट? अच्छा अब देखो, अब यहाँ से हम लोग चलेंगे एच एफ का प्रिपरेशन। एच एफ का प्रिपरेशन के बारे में सी एफ टू में एच टू एस ओ फोर डाल दो, C S O four plus H F मिलेगा। एच एफ जो है वो ग्लास को अटैक करता है, ग्लास अगर याद हो एस आई ओ टू, ठीक है, के H F two minus exist करता है। एच एफ के रिएक्शंस आप ज्यादा नहीं है देख चुके हो। एच सी एल के लिए आप preparation H two S, H two S तो अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है, बार बार सी एल टू डालो, H C L plus S, chlorine water के साथ एस ओ टू डालो, अच्छे से बनेगा H two S O four plus H C L, H two plus C L two गर्म कर दो, एच सी एल बन जाएगा। खैर वो तो H two plus F two भी कर सकते थे, डार्क में ही एच एफ बन जाता। एन ए सी एल को कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर के साथ डालो, एच सी एल बन जाएगा। ठीक है, ठीक है। अच्छा अब देखो ये रिएक्शन तो पूरा आना ही चाहिए। M N O two plus H C L, M N C L two plus H two plus C L two, P B O two plus H C L, P B C L two plus H two plus C L two, ये तो कितनी बार कर चुके हैं। K two C R two seven plus H C L, K C L plus C R C L three plus H two plus C L two, all that. ठीक है, कोई डाउट इसमें? ये रिएक्शंस तो आपको याद ही रखना है। एच एफ का प्रिपरेशन हो गया, एच सी एल का हो गया, अब हम लोग चलते हैं एच बी आर और एच आई का प्रिपरेशन। देखो यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, देखो ध्यान से क्या इंपॉर्टेंट है। एच बी आर और एच आई को प्रिपेयर करने के लिए आप कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर का यूज नहीं करोगे। देखो आप ध्यान से देखना, देखना क्या हुआ है। HF को प्रिपेयर करने के लिए हम लोगों ने H2SO4 का यूज़ किया कॉन्सेंट्रेटेड, क्या बना? तुम HCl को प्रिपेयर करने के लिए भी यूज़ कर सकते हो, क्या बना? ये तुम कर सकते हो। लेकिन अगर तुम चाहोगे कि सर कोई ब्रोमाइड आयन ले लीजिए और सेम काम कर लीजिए कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 के साथ, सेम बन जाएगा कि HSO4 plus HBr, ये नहीं होगा क्योंकि कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी है और ये जैसी ही HBr के साथ आएगा ये HBr को ऑक्सीडाइज कर देगा Br2 में। तो आपको, आपको चाहिए था HBr, मिल जाएगा Br2। Similarly HI भी नहीं बनने देगा, इसको I2 कर देगा। सो आप बोल सकते हो कि F2 is a stronger oxidizing agent than Cl2, ये ज्यादा है स्ट्रॉन्गर Br2 से, ये स्ट्रॉन्गर है I2 से, इतना तो बात बोल सकते हो आप। लेकिन ये कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 बीच में एंट्री मार दिया है, ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी। कहने का मतलब ये है कि F2 और Cl2 से तो ऊपर है ये, F2 और Cl2 से कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 weaker है ऑक्सीडाइजिंग, इसलिए उनका कुछ नहीं बिगाड़ पाता है, Br2 और I2 का बिगाड़ देता है। समझा सब लोग? तो इसीलिए आप यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन पूछता है, in preparation of HF and HCl which is used. HF और HCl के प्रिपरेशन में it is not concentrated H2SO4 which is used. Very important point. Clear है? Because they will get oxidized to, जो मैंने लिखा दिया है, they get oxidized to Br2 and I2. तो अब करेंगे क्या? मतलब आप पूछोगे सर प्रिपरेशन कैसे किया जाता है? सो, मैं लिख दिया है concentrated H3PO4 is used. देखो कौन सा यूज किया जाता है? Concentrated H3PO4. H3PO4 उतना स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट नहीं जितना कि H2SO4 है, वो आराम से HBr और HI बनाता है।
क्लियर है? That is not that strong an oxidizing agent तो H3PO4 use करते हैं। और ऑल्टरनेटिव मेथड्स तो है H2S तो तुम देखे हो H2S तो सभी के साथ रिएक्शन करता है। सभी के साथ Br2, Cl2, I2 सबके साथ। ठीक है? H2S plus I2 बना लो, ये ऑल्टरनेटिव मेथड है। बाकी HBr और HI के रिएक्शंस आप पहले ही कर चुके हो H2SO4 कर चुके हो ग्रुप 16 में HNO3 के साथ कर चुके हो ग्रुप 15 में। HI एक स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है, खुद भी प्रेडिक्ट कर सकते हो यार FeCl3 में HI डालेंगे तो क्या बनेगा? प्लस थ्री से प्लस टू में जाएगा। HiO3 में डालोगे तो क्या करेगा? रिड्यूस ही करेगा आई प्लस फाइव को आई टू का बनाएगा। HNO2 को भी रिड्यूस करेगा, वो प्लस फोर में है उसको NO बनाएगा, प्लस टू स्टेट में ले जाएगा, सॉरी प्लस थ्री स्टेट में है प्लस टू स्टेट में ले जाएगा। बोलो कोई डाउट? यहाँ तक कोई डाउट है? देखो एक बार पूरा स्लाइड पढ़ो, मैं दे रहा हूँ उसमें, किसी को कोई चीज पूछना है तो पूछो। यार यश देखो पी ब्लॉक अगर इस वीक खत्म होता है तो मैं तो इस ट्रैक में तो नहीं है यार, पता नहीं वो मेटलर्जी का किसको देंगे पता नहीं मेरे को। इस वीक तो पी ब्लॉक ही रखा हुआ है तो मैं बाकी पता नहीं
सर वो दोनों चैप्टर छोटे हैं बड़े? पी डी और एफ ब्लॉक और मेटलर्जी।
यार। वो दोनों उतने बड़े नहीं है जितना पी ब्लॉक है, बिकॉज पी ब्लॉक में तो पूरा ही ग्रुप थर्टीन से स्टार्ट कर रहे हो, और मेटलर्जी भी उतना बड़ा तो नहीं है, अब बड़ा तो नहीं है अभी। अभी तो खैर बड़ा और छोटा में तो जाना भी नहीं है अभी तो, थोड़ा सा फ्रैंकली स्पीकिंग अभी तो हर चैप्टर में बस थोड़ा भगाना भगाना पड़ेगा थोड़ा, लेकिन हाँ कंपेयर टू पी ब्लॉक तो दोनों में से कोई बड़ा नहीं है। It is a very small chapter, दोनों दोनों
Okay
very small chapter. Inorganic के साथ क्या है, नोट्स दे दिया हूँ, नोट्स अच्छे से पढ़ाई करो, बहुत सारी चीजें इंफॉर्मेशन बेस्ड ही है, ये बात वही मैं पहले लास्ट टाइम बोला था, तो need not worry about speed भगाने का कोई फर्क नहीं पड़ता है, बिकॉज फाइनली इनऑर्गेनिक में क्या है, तुम्हारे पास इंफॉर्मेशन की कमी होगी तो तुम हार जाओगे, तो इंफॉर्मेशन खूब दे दिया इंफॉर्मेशन कहीं मिस नहीं किया ठीक है इंफॉर्मेशन का कमी हुआ तो तुम्हारा नहीं जाएगा। बाकी कुछ नहीं है, तुमको कुछ, तुम नहीं, अब इंडियन सॉल्ट पीटर किसको कहते हैं, ये इंफॉर्मेशन है, आप नहीं कुछ कर सकते इसके बारे में, आपको वहाँ पर आकर के नहीं मालूम है तो नहीं मालूम है। अगर concentrated H three H two S O four के बदले क्या यूज़ करते हैं, इंफॉर्मेशन है, वो यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है, इसका लॉजिक तो है, पूछ देगा उसके बदले यूज़ क्या करते हैं, it is an information. So inorganic is more about how much do you know, तो उसको देखो, नोट्स में पूरा दे चुका हूँ, आराम से पढ़ो। और कहाँ तक अभी स्टार्ट किए कि नहीं तुम लोग अपना क्या बोलते हैं, कहाँ पर अभी पी ब्लॉक में?
सर सॉल्ट एनालिसिस चल रहा है।
नहीं नहीं मैं बोल रहा हूँ बुकलेट में ग्रुप थर्टीन ग्रुप फोर्टीन टेस्ट कैसा गया तुम लोग का?
सर हमारे बैच के बोर्ड चल रहे हैं अभी
ओ टेस्ट
सीबीएसई वालों के।
ओके वो भी तो एक है, ठीक, चलो ठीक है। अब इस पर आओ C L O two. C L O two के बारे में देखो खास बात क्या है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट एक ही सवाल है, एक ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीशीज है लेकिन इस पैरामैग्नेटिक है, लेकिन डाइमराइज करने की टेंडेंसी नहीं होती है, इसमें कोई टेंडेंसी नहीं है डाइमराइज करने की, ठीक है। NaClO3 preparation आपको सब याद रखना है, मैं बोलूँगा पहले दो याद रख लेना, NaClO3, SO2 और H2SO4 ये ClO2 देता है, और KClO3 और H2C2O4 ये भी ClO2 देता है। बाद में वो सब तो ठीक है, वो सब उतना नहीं पूछता है। ClO2 का प्रिपरेशन याद रखना, कौन से दो, NaClO3 और पहले दो। Cl2O6 और AgClO3 अगर आप भूल भी जाते हो तो कोई लोड वाली बात नहीं है मेरे हिसाब से, ठीक। ClO2 को ऑक्सीडाइज करोगे सीधा Cl2O6 पर पहुंचाएगा, Cl2O6 एक येलो कलर का सॉलिड है, ठीक है। कैसा स्ट्रक्चर इसका Cl2O6 का, ठीक है, ये Cl2O6 का स्ट्रक्चर, Cl2O7 का स्ट्रक्चर ऐसा है, ठीक है। और याद रखना ClO2 ये भी एक ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीशीज है, लेकिन ये डाइमराइज नहीं करता है। अगर ये डाइमराइज करेगा तो Cl2O4 बनाएगा, बट ये डाइमराइज नहीं करता है।
ठीक है? प्रिपरेशन आपको याद ही रखना है। आ, अच्छा हाँ एक और चीज़। सी एल ओ टू को पानी में डालोगे तो क्या बनेगा? देखो यार सिंपल सा ट्रिक ये है सी एल ओ टू है पानी में डालोगे तो सी एल कौन से स्टेट में सी एल यहाँ प्लस फोर स्टेट में जब भी कोई पानी वाला रिएक्शन हो पानी डालने पर तो आप प्लस फोर का कोई ऑक्सी एसिड सोचोगे। अब प्लस फोर का तो कोई ऑक्सी एसिड है नहीं तो डिसप्रपोर्शनेशन करोगे। एक बनाओगे प्लस थ्री वाला और एक बनाओगे प्लस फाइव वाला। प्लस थ्री वाला कौन सा है? एच सी एल ओ टू ना? समझा? जैसे तुमसे कोई पूछेगा NaOH plus C L O two क्या करोगे? NaOH plus C L O two क्या करोगे? NaClO3 plus NaClO2 ये समझ में आया? इसीलिए ClO2 को कौन सा एनहाइड्राइड बोलते हैं? That is a mixed anhydride ठीक है? अच्छा उसके बाद रिएक्शंस देख लो। ये तो पूरे रिएक्शंस हैं ClO2 के जो आपको देखने हैं कौन कौन से? ClO2 HI के साथ I2Cl minus ClO2 H2O2 के साथ ClO2 minus खैर। कोई प्रिपरेशन याद रखना ClO2 का प्रिपरेशन याद रखना and remember the odd electron species no tendency to dimerize बार बार बोल रहा हूँ, ये बात याद रखना। Cl2O के बारे में येलो ब्राउन गैस है अगेन प्रिपरेशन पहला वाला याद रखना Cl2O plus Cl2 plus HgO पहला। बाकी दो रिएक्शंस हैं Cl2O plus NH3 क्या करेगा Cl2O plus NaOH क्या करेगा। Cl2O plus NaOH simple सा केस है, अभी जस्ट मैंने बताया तुम लोग को। Cl2O में कौन सा ऑक्सीडेशन स्टेट है? प्लस वन तो सबसे पहले NaOH के साथ रिएक्शन है। यार Cl2O में अगर पानी डालते तो क्या बनता? Cl2O में अगर पानी डालते तो कौन सा ऑक्सी एसिड बनता? HOCl बनता ना? प्लस वन वाला। तो यहाँ भी NaClO बना दो S2 उसी का कॉरेस्पॉन्डिंग शॉर्टकट तरीका है। ठीक है?
ठीक है? अच्छा इधर देखो।
सर सर NaClO के साथ दूसरा प्रोडक्ट क्या होगा?
हाँ बोलो। कुछ नहीं है ना C L O plus H two वो तो एच टू एसिड और हाँ एसिड और बेस है तो सॉल्ट और वाटर बनेगा।
एच टू ही होगा। हाँ ओके सर.
ठीक है। अच्छा अब इसके बाद आता है तुम्हारा इस पर काम। ब्लीचिंग पाउडर बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्लीचिंग पाउडर सबसे पहले प्रिपेयर कैसे करते हैं? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में क्लोरीन डालते हैं तो ब्लीचिंग पाउडर बनता है C A O C L C L ठीक है। अब ब्लीचिंग पाउडर के बारे में सबसे पहला तो क्वेश्चन आपसे पूछता है, इसको लिखते तो ऐसे हैं बट इसमें क्लोरीन दो ऑक्सीडेशन स्टेट्स में कौन कौन सा? क्लोरीन एक्चुअली में ये OCl minus है एंड Cl minus है। तो chlorine is in two oxidation states. What are the two oxidation states? Plus one and minus one. और इसमें याद रखना ब्लीचिंग पाउडर के बारे में, ये ब्लीचिंग पाउडर भी एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। This is an oxidising agent. और इसके ऑक्सीडाइजिंग होने का जो क्या बोलते हैं, रिस्पॉन्सिबल कौन है? What is responsible for it being an oxidising agent? The responsibility lies with OCl minus. This is responsible, not Cl minus. तो ये एक ब्लीचिंग एजेंट भी है। बिल्कुल डाउट। अच्छा ठीक है,
सर सर इनऑर्गेनिक के लिए एनसीईआरटी को छोड़ के एक्स्ट्रा कितना करना है?
हाँ बोलो। नहीं नहीं, एनसीईआरटी के अलावा क्यों करना चाह रहे हो एक्स्ट्रा?
ये सब सिर्फ एनसीईआरटी पे बेस्ड है।
हाँ हाँ, देखो इनऑर्गेनिक में अभी तो जस्ट खत्म ना बताऊँगा ही। सबसे पहले क्या करो, देखो सबसे पहले अगर तुम नोट्स पूरा देख पाओ तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन शायद ये नोट्स तुमको अगर ये नोट्स में सब मिलेगा, जैसे अब एनसीईआरटी में ये रिएक्शन नहीं दिया हुआ है, कौन सा? आ, जैसे ClO2 के प्रिपरेशन नहीं दिए हुए हैं, सी एल टू ओ के प्रिपरेशन सब नहीं दिया हुआ है सब एनसीईआरटी में, ठीक है?
हाँ sir.
तो अब है क्या कि यार जो बता रहा हूँ एक्स्ट्रा चीज़ें यहाँ मिलेंगी नोट्स में एनसीईआरटी थोड़ा और छोटा मिलेगा, ठीक है? 99 परसेंट क्या मैक्सिमम जैसा ट्रेंड चल रहा है आपसे डेफिनेटली एनसीईआरटी ही लिफ्ट अप होकर आ रहा है डेफिनेट लेकिन बात यह है कि अगर रैंक अच्छा करना चाह रहे हो तो जितना इंफॉर्मेशन ले लो। When that comes की वहाँ पर तो यार कोई सिलेबस नहीं है, जितना तुम जान लो उतना बेटर है। When it comes to rank ठीक है? बिकॉज़ यू नेवर नो ये पूछ तो सकता है। जैसे कभी कभी जेई ने ऐसे क्वेश्चंस ही पूछे हैं जो एनसीईआरटी में नहीं है, जो नोट्स में मिलेंगे आपको। अब ये किस्मत वाली बात होती है, तुम्हारे सामने पूछ दिया कि नहीं पूछा, ये उसका मर्ज़ी। लेकिन फ्रैंकली स्पीकिंग एनसीईआरटी से directly maximum of the reactions उठ करके आ रहे हैं। सो, अगर तुम मुझसे पूछोगे सर कि पूरा नहीं हो पा रहा है तो क्या किया जाए, तो मैं तुम लोग को एक चीज़ बताऊँगा कि सबसे पहले तो एनसीईआरटी खत्म करो। अगर तुमको पूरे नोट्स नहीं हो पा रहे हैं तो तुम ऐसे कर सकते हो। द बेस्ट थिंग इज़ जैसे तुमने ग्रुप थर्टीन स्टार्ट किया तो ग्रुप थर्टीन में तुमको बोरैक्स दिखाई पड़ा एनसीईआरटी में, तो बोरैक्स मेरे नोट से पढ़ाई कर लो, एनसीईआरटी और मेरे नोट्स, समझा? जैसे उसने डाइबोरेन हेडिंग डाला डाइबोरेन के बारे में, तो एनसीईआरटी में बातें और मेरे नोट से पढ़ाई कर लो, मेरे नोट से उसमें पढ़ाई करो। तुमको सीएलओ टू नहीं दिखाई पड़ा, छोड़ दो। तुमको सीएलओ टू कंपाउंड नहीं दिखाई पड़ा, छोड़ दो। लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा सेकंड राउंड में ज़रूर करिए नोट्स, मैं तो यही सजेस्ट करूँगा, जितना तुम कर पाओ उतना बेटर। खास करके जो पेस के टेस्ट होंगे या आगे आप कोई टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करोगे, वो लोग तो ऐसे ही रिएक्शंस पूछेंगे, तो वहाँ पर एक कॉन्फिडेंस लेवल भी डाउन होता है। लेकिन अगर तुम नहीं कर पा रहे हो तो पहले तो NCERT is a must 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 must. समझा कैसे करना है,
Yes sir.
है ना? तो पहले एनसीईआरटी खत्म कर लो पहले राउंड में। अगर इतना बड़ा लग रहा हो तो तरीका वही होता है, बेस्ट तरीका। तुम एनसीईआरटी उठाओ, ग्रुप सेवनटीन उठाए, ग्रुप सेवनटीन में तुमने देखा एनसीईआरटी में फ्लोरीन लिखा हुआ है, मेरे नोट से पढ़ाई कर लो, फ्लोरीन एनसीईआरटी मेरे नोट से, क्लोरीन लिखा है तो मेरे नोट से पढ़ाई कर लो, उसमें जो जो नहीं लिखा है छोड़ते जाओ, कुछ कुछ मिलेंगे जो नहीं लिखा है, बता तो रहा हूँ। ये सब सी एल ओ टू नहीं दिया हुआ है, सी एल टू ओ नहीं दिया हुआ है, इसके रिएक्शंस प्रिपरेशंस अभी और करेंगे नहीं दिया हुआ है। तो बोलोगे सर आप क्यों लिखा रहे हो, उसका एक ही रीजन है, बिकॉज़ यार जब पढ़ा रहा हूँ तो मैं रैंक सोच रहा हूँ, मुझे ऐसा नहीं सोचना है कि इस बच्चे सबको रैंक, मुझे तो अंडर हंड्रेड जितना रैंक मार पाओ उतना बेटर। और तुम जब रैंक की बात करोगे तो दुनिया में कुछ पढ़ाई करो, सब पढ़ाई करो जितना कर सकते हो, क्योंकि you never know, IIT में ऐसे क्वेश्चंस आए हुए हैं। वही मैं बोला ना, जब वो एनसीईआरटी में नहीं दिए वैसे भी आए हुए हैं। ऐसा कुछ नहीं कि वो लाइन बाय लाइन उठाया है, अभी का ट्रेंड है। अब ये तुम्हारे ऊपर है, तुम जितना मेहनत कर सको तुम्हारे ऊपर, that is up to you, each individual to his own, उसको कितना उसको समझ में या उसका कैपेसिटी कितना है। अच्छा अब देखो ब्लीचिंग पाउडर पे, हाँ बट नोट्स जो दे रहा हूँ उससे आगे नहीं करना है, इतना फिर बोल रहा हूँ, इतना कर लिए, इतना मेरे ख्याल से इतना बढ़ गया होगा नोट्स, उससे आगे नहीं करना है। उसके बाद पेपर्स करो, बुक सॉल्व करो और चीजें ऐड करो, ठीक है। अच्छा ब्लीचिंग पाउडर एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है due to presence of OCl minus, तो करा दिया। CaOCl2 के रिएक्शंस, H2S को क्या करेगा, हमेशा बोल रहा हूँ बार बार, सब लोग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट सल्फर ले आता है। FeSO4 को क्या करेगा, Fe2SO4 whole thrice करेगा, KNO2 को KNO3 करेगा, अमोनिया को N2 करेगा, KI को I2 करेगा। क्लियर है? That is the reaction CaOCl2 का। चलो देखते हैं, देखो Na3SO3 को क्या करेगा, Na3SO, ठीक है, Na3SO3 को क्या करेगा, Na3SO4 कर दो, ठीक है। ये जो CaOCl2 है ये क्लोरीन लूज करता है बाय रिएक्शन विद एसिड, इस चीज को याद रखिएगा। जैसे CaOCl2 plus HCl क्या देगा, CaCl2 plus H2O plus Cl2, COCl2 plus H2SO4 देगा, CaSO4 plus H2O plus Cl2। तो कार्बन डाइऑक्साइड डालोगे तो कार्बन डाइऑक्साइड भी बेसिकली एसिडिक सोल्यूशन है, पानी में जाएगा तो कार्बोनिक एसिड देगा, वो भी Cl2 देगा। तो जितना क्लोरीन ऑब्टेन्ड होता है उसको बोलते हैं अवेलेबल क्लोरीन। ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है एसिड्स डालने से, ठीक है, Cl2 निकलता है। अच्छा इधर देखो, फिर लास्ट क्या कराया देखो, ब्लीचिंग एजेंट है ऑक्सीडेशन के कारण, लॉन्ग स्टैंडिंग पर ये बनाता है, it undergoes auto oxidation to give calcium chlorate CaClO3 whole twice and CaCl2। Reaction याद रखना है, ठीक है। खत्म हो गया ब्लीचिंग पाउडर के बारे में बातें। HOCl के बारे में देखो, CaOCl2 plus HNO3 डालो, HOCl बन जाएगा, या फिर HgO plus Cl2 plus H2O, ठीक। HOF के बारे में एक चीज इंपॉर्टेंट है, बोलो कौन सा? F2 जो है वो H2O को ऑक्सीडाइज तो करता है और पानी निकालता है, लेकिन अगर माइनस फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड पर वही रिएक्शन कराया जाए तब जाकर के HF और HOF बनाता है, ठीक है। अदरवाइज नॉर्मल फ्लोरीन को छोड़ दोगे ना, बहुत स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, पानी को भी ऑक्सीडाइज कर देता है, तब तो रुकने वाला नहीं है। क्लियर, याद रखना। HClO2 का preparation, BaClO2 whole twice H2SO4 HClO2 देगा। HClO3 का प्रिपरेशन सब में दिख ही रहा होगा यार। HClO2 के लिए ClO2 minus ion लिया होगा, H plus गेन करके HClO2 बना दिया। ClO3 के लिए क्लोरेट आयन लिया है, वो HClO3 बना दिया, ठीक है। HClO4 के लिए HClO4 chlorate ion लिया है, परक्लोरेट HClO4 बना दिया, एंड सो ऑन। ये चीज याद रखना। रिएक्टिविटी ऑर्डर में ClF3, फिर BrF3, IF7, BrF5, BrF5, ठीक है। ClF3 और BF3 is use for protection of UF6, ये याद रखिएगा। Cl2O6 solid state में ClO2 plus and ClO4 minus के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, ठीक है। मेरे ख्याल से हम्म, देखो कोई डाउट है तो।
Sir C L O two dimerize क्यों नहीं करता, उसका कोई रीजन है?
हाँ मैं बताता हूँ।
देखो उसमें है क्या, ये सी एल ओ टू का लुईस डॉट स्ट्रक्चर होता है। ठीक है, देखो इसमें कैसे है, क्लोरीन जो है वो कैसा रहेगा, थ्री एस, क्लोरीन का ग्राउंड स्टेट ऐसा है। ठीक है, सबसे पहले ये सब के सब एक्साइटेड स्टेट में चले जाते हैं। इनको थोड़ा नोट कर लीजिएगा, ये स्क्रीनशॉट ले लेना इसका। तो ये ठीक है। अब देखो उसके बाद क्या है, यहाँ पर अब हाइब्रिडाइजेशन sp2 होता है, तो तीन ऐसे बन गए, एक बन गया ऑर्बिटल। ठीक है, अब देखो इसमें क्या है, sp2 है ये। अब ऑक्सीजन कितना है, देखो ऑक्सीजन कितना है, ऑक्सीजन दो है तो एक ऑक्सीजन इसके साथ सिग्मा बनाता है, ध्यान देखना, सॉरी सिग्मा एक इसके साथ भी सिग्मा बनाता है, तो कितने बॉन्ड बन गए? Cl ठीक है, देखो ध्यान से, यहाँ पर तो सिग्मा सिग्मा बॉन्ड बन गया। अब ये वाला क्या करता है, अब तुम्हारे पास एक चीज देखना, एक लोन पेयर बच गया, लोन पेयर किस ऑर्बिटल में बचा? sp2। अब देखो ये इसके साथ बना देगा पाई, चलो एक पाई बन गया, क्लियर है? अच्छा अब ये वाला इसके साथ बना देगा पाई, ये कौन सा बॉन्ड है? This is d pi p pi bond. अरे डी पाई पी पाई होगा ना, ये डी ऑर्बिटल है ना बचा हुआ क्लोरीन का। ये जो इलेक्ट्रॉन है ये वाला, ये इलेक्ट्रॉन तो अब डीलोकलाइज्ड है, ये जो ऑड इलेक्ट्रॉन है कहाँ बचा हो गया? ये ऑड इलेक्ट्रॉन अब डीलोकलाइज हो गया किसमें? चार डी ऑर्बिटल्स में, इसीलिए टेंडेंसी डाइमराइज करने की नहीं है। क्लियर है, समझा?
Yes sir.
तो आपसे कोई पूछेगा ClO2 में कितने d pi p pi bonds, तो आंसर
वन।
वन। अब पी पाई पी पाई एक, और ये ऑड इलेक्ट्रॉन है, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो।
सर तो
हाँ बोलो।
तो डाइमराइज करने के लिए कंडीशंस क्या होती है एग्जैक्टली?
कंडीशंस ये देखो, दो कंडीशन हाँ बताता हूँ। डाइमराइज करने के लिए कंडीशन ये हो सकता है कि वो जो इलेक्ट्रॉन है वो एक जगह लोकलाइज्ड हो। लोकलाइज्ड का मतलब होता है जैसे कि NO2, NO2 के ऊपर जो इलेक्ट्रॉन आपको लोड मिलता है ना, ये एक प्योर sp2 orbital में है। देखो डाइमराइज का मतलब है दो चीज़ों को मिलना। दो चीज़ों को मिलने का मतलब है कि आपको उन दोनों लोगों को समझो यार you have to make them the shake hands कि भाई आओ मिलो एक दूसरे से। जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन एक जगह स्थित, क्या बोलते हैं हिंदी में, क्या बोले, लोकलाइज मतलब एक जगह रुका रहेगा, है ना, उतना आपको दूसरे को उससे मिलने का प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगा। अगर वो खुद ही इलेक्ट्रॉन घूम रहा होगा इधर इधर हर जगह, सो उसके आ, दूसरे से मिलने की टेंडेंसी थोड़ा कम हो जाएगा, मतलब डीलोकलाइज्ड ज़्यादा रहेगा तो टेंडेंसी डायमराइजेशन का कम मिलेगा। यही कारण है, स्क्रीनशॉट ले लिया इसका, इसका स्क्रीनशॉट ले लिया।
Yes sir.
देखो यही कारण है कि एनओ भी यही कारण था कि वो डीलोकलाइज नहीं करता था, because वो मैंने वहाँ बताया था कि वहाँ पर भी ये ऐसा बनता है। देखो ये ऑड इलेक्ट्रॉन जो है ये वाला, इसको मैं ग्रीन से दिखा रहा हूँ, ये ऑड इलेक्ट्रॉन फिर से डीलोकलाइज्ड है, एक बार नाइट्रोजन पर है, एक बार ऑक्सीजन पर है, ये फिर से डीलोकलाइज्ड है। यही कारण है इसकी भी टेंडेंसी नहीं थी। और खैर ये तो वीबीटी पिक्चर है, इसका तो तुम एमओटी पिक्चर भी ले सकते हो। आप लोग अगर एमओटी हुआ है केमिकल बॉन्डिंग में तो सीरीज़ में भरो, एनओ के सीरीज़ में, आप एनओ के सीरीज़ में भरो, आपको दिखाई पड़ेगा और इलेक्ट्रॉन पाई स्टार ऑर्बिटल में आएगा। यहाँ पर भर के देखो अपने आप आ जाएगा, पाई स्टार ऑर्बिटल में रहेगा। वो पाई स्टार में ये एमओटी, ये वीबीटी पिक्चर है, ये एमओटी पिक्चर, या तो ऑड इलेक्ट्रॉन इधर रहेगा या इधर रहेगा, दोनों एनर्जी लेवल सेम है, इन दोनों में से किसी एक में रहेगा तो मतलब डीलोकलाइज्ड हो गया। सो एक कंडीशन तो है कि डीलोकलाइज होना, दूसरा एक और कंडीशन रहता है, ये भी कुछ किताबें बोलते हैं, मान लो सी एल ओ टू आया डाइमराइज करने, ये भी कुछ किताब बोलते हैं जो कि ठीक है मान सकते हो। मान लो सी एल ओ टू के दो मॉलिक्यूल आए डाइमराइज करने को, इनके लिए मिलना पड़ेगा। अब मुझे एक चीज बताओ, मिलने के लिए ये दोनों तो मिलना चाह रहे हैं, बट ये दोनों रिपल्शन नहीं करेंगे क्या? रिपल्शन भी करेंगे, तो ये भी एक कारण हो सकता है कि आपको डाइमराइज करने के लिए नहीं काम करता हो।
There is repulsion, ये भी सोच सकते हो। So what are the factors? Factors is lone pair lone pair repulsion हो जाता है, या that electron खुद डीलोकलाइज्ड रहता है, लोकलाइज्ड नहीं है, it is more distributed over more than two atoms, या it is वो किसी ऑर्बिटल में ही डीलोकलाइज्ड है, तो इसको बोलते हैं कि that is कम हो जाएगा उसका। ये क्लियर है?
Yes sir, understood.
Screenshot लो। ठीक है, जैसे सी एल ओ थ्री के बात करते हैं, C L O three, C L O three ऐसा है, फिर सी एल ओ थ्री देखो कैसा हो सकता है। C L O three ground state में कैसा रहेगा बताओ? ये ग्राउंड स्टेट क्या हुआ होगा, सी एल एक्साइटेड स्टेट में कैसा होगा? ये तीनों चले गए होंगे। देखो इसमें क्या होता है, यहाँ पर फिर sp2 नहीं कराया साइंटिस्टों ने, यहाँ पर बोला इसका हाइब्रिडेशन sp3, तो कितने ऑर्बिटल्स बन गए? चार sp3 orbitals बन गए। कितने ऑक्सीजन है मेरे पास, चेक करो तो, मेरे पास है तीन ऑक्सीजन, तो देखो तीन ऑक्सीजन आया, ये इसके साथ बॉन्ड सिग्मा सिग्मा सिग्मा, ये वाला ऑड इलेक्ट्रॉन है। अभी ये ऑड इलेक्ट्रॉन किसमें बैठा हुआ है, किस ऑर्बिटल में बैठा हुआ है? sp3। sp3 एक हाइब्रिड ऑर्बिटल है, अच्छा खासा डायरेक्शनल नेचर है, वो लोकलाइज नहीं है। आप लोग को ये केमिकल बॉन्डिंग से मालूम होना चाहिए, hybrid orbitals are more directed in space. Hybrid orbital का शेप कैसा होता है? ऐसा, एक लोब छोटा बनाते हैं। लोब छोटा बनाने का मतलब क्या है? इलेक्ट्रॉन के इस साइड रहने की प्रोबेबिलिटी कम हो गई है, ज्यादातर इस बड़े रीजन में, बट तुमने उसको लोकलाइज किया, बोला कि इधर ज्यादा रहो, ठीक है। और अब ये दोनों देखो क्या बना रहा है, पाई pi pi. तो ClO3 में अगर देखोगे तो ClO3 में क्या बन रहा है? Sigma bond, sigma bond, sigma bond. और अब तीन तीन कौन से bond? D pi P pi bonds. और फिर ये डायमराइज करता है, इसको कोई टेंशन नहीं है। क्यों डायमराइज करता है? Because ये ऑड इलेक्ट्रॉन किसमें है? एक लोकलाइज्ड ऑर्बिटल में डायमराइज करता है sp3। Clear है? अच्छा, ऐसा क्यों नहीं कर सकते थे तुम लोग? ऐसा सर ये इसके साथ पाई बना लेता और फिर से एक और इलेक्ट्रॉन डी में छोड़ देते सर, क्या गलती होता सर? ये इसके साथ पाई बना लो ना और ऑड इलेक्ट्रॉन फिर से छोड़ दो एक डीलोकलाइज, इन दोनों में डीलोकलाइज बचे तो हैं खाली, फिर से डायमराइज। नहीं मालूम? हम्म, वेरी गुड, हाइब्रिड और very good Disha, hybrid orbitals don't form pi bonds, very good. Hybrid orbitals pi bond नहीं बनाते हैं, वेरी गुड, सही आंसर एकदम। तो ये आप नहीं कर सकते थे लॉजिक चिपकाने के लिए कि सर ये काम कर दें। तो ClO3 में कितने D pi P pi bonds? ये ले लो स्क्रीनशॉट, ये मैंने लिखा नहीं है, नोट्स में नहीं है, स्क्रीनशॉट लो, ले लो, ले लिया। चलो आगे बढ़ूं, ठीक है, चलो चलो अब और नोबल गैसेस पर। नोबल गैसेस में क्या क्या है? Helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. Radon है रेडियो एक्टिव, ठीक है। Atomic radii down the group क्या करेगा? इंक्रीज करेगा बॉइलिंग पॉइंट मेल्ट। अच्छा, एटॉमिक रेडियाई में तो कोई लोड है ही नहीं, बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट क्यों इंक्रीज करेगा? Van der Waals force of attraction. अरे सब नॉन पोलर हैं तो सबके बीच में कौन से फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन आएँगे?
सभी के बीच में van der Waals force of attraction आएँगे और आप लोग को मालूम होना चाहिए van der Waals force of attraction किस पर डिपेंड करता है? मॉलिक्यूलर मास पर। जितना ज़्यादा मॉलिक्यूलर मास होगा, उतना ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट। क्लियर है? कोई लोड वाली बात नहीं। उसके बाद और नोबल गैसेस के बारे में। हाई आयनाइजेशन एनर्जी है तो मालूम ही है सबको कि सर हाई आयनाइजेशन तो बच्चे से पढ़ाई कर रहे हैं। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बहुत कम है। Reason due to fully filled stability. अच्छा अब पानी में सॉल्युबिलिटी, पानी में सॉल्युबिलिटी इंक्रीज करता है डाउन द ग्रुप. अब इसका पूछेगा सर इसका रीजन क्या है? देखो ध्यान से कि ऐसा क्यों हो रहा है कि solubility increases down the group. उसका रीजन है यार पानी एक पोलर मॉलिक्यूल है, ठीक है। पहले तो समझते हैं सॉल्युबल होगा क्यों, पानी में पोलैरिटी है और ये नोबल गैसेस है नॉन पोलर। यहाँ इलेक्ट्रॉन क्लाउड पूरी तरीके से सिमेट्रिकली फैला हुआ है। अब तुम जब इन दोनों को मिलाओगे तो सबसे पहले तो ये पोलैरिटी इंड्यूस करेगा, मतलब ये जो पोलर मॉलिक्यूल है this will induce polarity. Polarity induce समझते हो? यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड जो रेड से दिखा रहा हूँ नॉन पोलर पे, जो सिमेट्रिकली डिस्ट्रीब्यूटेड था वो ऐसा नहीं रहेगा, डिस्टॉर्ट हो जाएगा, प्लस इधर आ जाएगा माइनस इधर आ जाएगा। This is on a noble gas. और फिर इनके बीच में फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन डेवलप हो जाएँगे। इसको कौन सा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बोलेंगे? This is dipole induced dipole. जानते हो कि नहीं पता नहीं, बट डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल, ठीक है। अब तुमको ये देखना है कि जितना ये स्ट्रॉन्ग फोर्स से पहले आपको नेबरिंग नोबल गैस में डाइपोल इंड्यूस कराना है। तो डाइपोल इंड्यूस कब कराओगे आप? जब वो ज्यादा पोलराइजेबल हो। अब जीनॉन का जो मॉलिक्यूल है, चूँकि साइज में ज्यादा है बड़ा, इसका जो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन है, रीजन मैंने लिखा दिया है, the outermost electron of xenon is at a greater distance from the nucleus. तो इसको पोलराइज करना भी क्या होता है? पानी के लिए इसको पोलराइज करना क्या होता है? आसान होता है, अपनी तरफ खींचना। वाई? आप जानते होगे फजान रूल में भी यही किए थे, I minus is more polarizable. तो जितना ज्यादा वो उसको पोलराइज कर पाएगा उतना ज्यादा वो इलेक्ट्रॉन क्लाउड जीनॉन को अपनी तरफ खींच पाएगा।
और फिर जैसी ही अपनी तरफ खींचेगा, खींचना मतलब क्या, उसमें पोलैरिटी इंड्यूस करेगा वो। पोलराइजेबल जीनॉन ज्यादा पोलराइजेबल है मतलब वाटर ज्यादा उसमें पोलैरिटी इंड्यूस करेगा उस, अब फिर दोनों आपस में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से अट्रैक्ट होंगे, तभी तो सॉल्युबल होगा। तो चूंकि जीनॉन ज्यादा पोलराइजेबल है, वाटर और उसके बीच में जो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन बनेंगे वो ज्यादा स्ट्रॉन्गर होगा। क्लियर है? और यही कारण है कि xenon is the most soluble in water. बताओ किसी को कोई डाउट है तो? मैंने वही कहानी पूरा रीजन में लिखा दिया है। Solubility increases down the group, but solubility in water due to dipole induced dipole and the noble gas atom को डिस्टॉर्ट करना है और फिर चेंज करना है into an induced dipole, और ये इंड्यूस्ड डाइपोल फिर जाकर के पानी से अटैच होते हैं। सो लार्जर एटम हो जीनॉन जैसा तो electron cloud less tightly held है, तो उसको इजिली पोलराइज किया जा सकता है और वो आराम से एक इंड्यूस्ड डाइपोल में बदल जाएगा। Clear? Coming to liquefaction. Liquefaction के बारे में भी आपको बातें देखो ध्यान से, मेरे ख्याल से कोई लोड वाली बात नहीं है। अब लिक्विफिकेशन का मतलब क्या होता है? What do you mean by liquefaction? You have to convert a gas into liquid. इसका मतलब सीधा सीधा शब्दों में ये हुआ कि आपको गैस के मॉलिक्यूल्स को पास लाना है, यही इसका मतलब हुआ। अब गैस के मॉलिक्यूल्स को पास लाने के लिए आप क्या करोगे? गैस के मॉलिक्यूल्स को पास लाने के लिए पहले से अगर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा होंगे तो उनको पास लाना भी उतना क्या होगा, आसान होगा। पहले से फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा है तो उनको पास लाना भी आसान है। तो इसीलिए लिक्विफिकेशन, और पहले से फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन कहां पर ज्यादा है? पहले से जिनका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा है, because सब नॉन पोलर हैं, सब पर कौन सा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है? सब पर वैन डर वाल्स मॉलिक्यूलर मास पे डिपेंड करता है। तो सबसे ज्यादा आसानी से लिक्विफाई कौन हो सकता है? जीनॉन। क्लियर है सबको? ठीक है। क्लैथरेट्स, क्लैथरेट्स में क्या होता है, ये जो आइस का जो केज लाइक स्ट्रक्चर होता है उनके कैविटीज में ये नोबल गैसेस ट्रैप हो जाते हैं and these compounds are known as clathrates. जो नोबल गैसेस होते हैं वो कैविटीज बनाते हैं, सॉरी आइस, वो जानते होंगे क्रिस्टल केज लाइक स्ट्रक्चर होता है क्रिस्टल फॉर्म में, तो उनके बीच में ये ट्रैप हो जाते हैं noble gases and these are known as clathrates. And one very important point about these clathrates is helium and neon do not form clathrates. Helium और नियॉन क्लैथरेट्स नहीं बनाते हैं। इसका रीजन, इनका साइज इतना छोटा होता है कि ये एस्केप कर जाते हैं कैविटीज, इनको होल्ड ही करके नहीं रख पाता है।
क्लियर है? किसी को यहाँ तक कोई डाउट है? देखो एक बार रीडिंग करो स्लाइड का, कोई भी का डाउट है पूछो, कोई डाउट है पूछो किसी का। तुम लोग इसके बाद भी क्लास है क्या शाम को? चलो आगे बढ़ूं। क्या हुआ? चलो आगे बढ़ रहा हूँ। अच्छा ये प्रॉपर्टीज हैं। प्रॉपर्टीज में सभी के सब क्या होते हैं? मोनोएटॉमिक होते हैं, कलरलेस होता है, ओडरलेस होता है, हीलियम का बॉइलिंग पॉइंट लोएस्ट है। पहली बार नील बार्थलॉट नाम का एक आदमी था, उसने क्या किया, O2 और PtF6 का रिएक्शन कराया, जिससे O2 plus और PtF6 minus मिला, ठीक है। और आयनाइजेशन एनर्जी जो O2 का है वो अप्रोक्सीमेटली सेम है एज जीनॉन। उसको लगा कि जब O2 oxidise हो सकता है, ठीक है, तो बाकी सब भी हो सकते हैं, तो बाकी नोबल गैसेस भी ऑक्सीडाइज किए जा सकते हैं। और उसने वहीं से स्टार्ट हुआ कहानी नोबल गैसेस का। नोबल गैसेस पर कोई ध्यान ही नहीं देता था कि रिएक्शन कराओ इसका क्या होगा, इनका तो कुछ नहीं हो सकता। लेकिन साइंटिस्ट लोग को डेटा मालूम था कि आयनाइजेशन एनर्जी O2 का जीनॉन के जितना ही है, तो उनको ये मालूम था, तो इसीलिए उनको लगा था कि अगर O2 के साथ रिएक्शन हो सकता है तो जीनॉन के साथ भी रिएक्शन होने के चांसेस हैं। क्लियर है?
अब हम लोग चलते हैं जिनॉन के कंपाउंड्स पर, बहुत कम कंपाउंड्स बनाता है। उनमें से एक है X F two one is to two ratio में लोगे तो X F two one is to five में लोगे तो X F four one is to twenty ratio में लोगे तो एक्स ई एफ़ सिक्स याद रखना है रेशियो। मुझे सबसे पहले तो सब लोग बताइए, मैं दे रहा हूँ सबका शेप बताओ केमिकल बॉन्डिंग से। एक्स एफ़ टू का शेप, एक्स एफ़ फोर का शेप, एक्स एफ़ सिक्स का शेप बताओ। बताइए शेप। XeF4 का सीसॉ नहीं है, सही से बताओ। XeF2 कैसा है? लीनियर। XeF4 कैसा है? XeF4 में हाइब्रिडाइजेशन sp3d2 आएगा ना? दिशा याद आ रहा है ला? तो कैसा बनाएगा XeF4? दोनों लोन पेयर को कहाँ रखेंगे? ऑपोजिट रखेंगे ना, ताकि रिपल्शंस क्या हो। XeF4 का शेप कैसा होता है? स्क्वायर प्लेनर, ठीक है। और इसका क्या, हाँ और यस उसका डिस्टॉर्टेड ऑक्टेहेड्रल।
लो स्क्रीनशॉट, स्क्रीनशॉट लो। अच्छा, XeF6 में जो शेप लेते हैं, यहाँ पर लोन पेयर कहाँ रहता है बताओ? ये लोन पेयर कहाँ मौजूद रहता है? ध्यान से देखना, लोन पेयर कहाँ रहता है। ये एक ट्रायंगल बनेगा, ये एक ट्रायंगल बनेगा कि नहीं? ये जो लोन पेयर है, ये लोन पेयर इस ट्रायंगल के मिड पॉइंट पर रहता है। और ऐसे कितने ट्रायंगल्स बनेंगे? ऐसे ऊपर चार और नीचे चार बनेंगे ना, तो इन एट ट्रायंगल्स के मिड पॉइंट पर ये कहीं भी हो सकता है, इसलिए डिस्टॉर्शन आ जाता है। समझा सब लोग? So this lone pair is delocalized over the, क्या बोले, face centers of the eight triangles. Clear है? बोलो कोई डाउट? स्क्रीनशॉट ले लो। सो देखो इसके बाद XeF2 का शेप लीनियर होता है, Xe plus F2O2 मिलके क्या बनाएगा? XeF2 plus O2, ठीक है। ये प्रिपरेशन है XeF2H2O के साथ रिएक्शन करके, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है ये वाला, Xe plus O2 plus HF।
Very important reaction. XeF2 पानी के साथ मिलकर के बनाएगा Xe plus O2 plus HF। बाकी उसके बाद जितने रिएक्शंस हो देखो ध्यान से आपको दिख जाएगा क्या रिएक्शंस हैं। XeF2 plus NaOH आपको याद ही रखना है। अच्छा, XeF2 जो PF5 के साथ क्या दे रहा है, उसको फ्लोराइड आयन दे रहा है, तो XeF plus PF6 minus. SbF5 को भी क्या दे रहा है, फ्लोराइड आयन दे रहा है, XeF plus SbF6 minus. IF5 को क्या कर रहा है, फ्लोराइड आयन दे रहा है, XeF plus IF6 minus. देखो कोई डाउट? ठीक है। XeF2 एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। प्लैटिनम के साथ XeF2 क्या बना रहा है, देख रहे हो, सबको ऑक्सीडाइज कर रहा है। प्लैटिनम को सीधा प्लस सिक्स ले जा रहा है, S8 को SF6 ले जा रहा है, क्रोमियम F2 को CrF3 ले जा रहा है, NH3 को N2 ले जा रहा है और NO2 को NO2F। बोलो कोई डाउट इसमें? बोलो कोई डाउट इसमें? चलो ठीक है, रुकना यार।
हम्म, रुकना। अच्छा आप देखो XeF4 पर आओ। XeF4 का shape square planar hybridization sp3d2 preparation one is to five का रेशियो में लीजिए। XeF4 पानी के साथ जाएगा तो यहाँ पर again important Xe plus XeO3 plus HF plus O2 बनाता है। ठीक है? अच्छा एक और चीज़ XeF4 का पार्शियल हाइड्रोलिसिस भी होता है। पार्शियल हाइड्रोलिसिस का मतलब कुछ इस प्रकार। XeF4 है ना तो पानी अगर सबसे पहले फ्लोरीन को रिप्लेस करेगा तो समझो कि पानी ने दो फ्लोरीन को रिप्लेस किया और यहाँ से H2 बाहर निकाल दो तो क्या बन जाएगा? XeOF2 this is partial hydrolysis clear है सबको? ठीक है? चलो XeF4 खत्म कर देते हैं, फिर नेक्स्ट क्लास स्टार्ट करेंगे। इधर देखो, ये सब रिएक्शंस हैं XeF4 के। अगेन XeF4 का शेप इंपॉर्टेंट है NO के साथ Xe plus NOF platinum के साथ PtF4 plus Xe NO2 के साथ Xe plus NO2F H2 के साथ Xe plus HF ठीक है? अच्छा बाकी सब एग्जैक्टली सेम काम कर रहा है। SbF5 के साथ अगर देखोगे तो यहाँ पर F minus दे रहा है SbF6 minus और खुद XeF3 plus बन रहा है। क्लियर बोलो, यहाँ तो कोई डाउट है तो। ठीक है? चलो फिर नेक्स्ट क्लास स्टार्ट करेंगे इसी को। मेरे ख्याल से नेक्स्ट क्लास तुम लोग का ग्रुप एटीन खत्म हो जाएगा। तो इस वीक तो पी ब्लॉक खत्म है तुम लोग का। ठीक है? बाकी देखते हैं। पूछना है किसी को कुछ बताओ। मुझे याद दिला देना एक्सजीएफ फोर के बाद एक्सजीएफ सिक्स से स्टार्ट करना है।
सर वो एक्चुअली पहले का पहले की क्लास का कोई डाउट है।
हाँ बोलो।
वो एक्चुअली जैसे ग्रुप में नीचे जाए तो साइज बढ़ता है तो वैंडरवॉल फोर्सेस भी बढ़ते हैं ना। तो फिर ग्रुप फोर्टीन दोनों में बॉइलिंग पॉइंट क्यों इंक्रीज डिक्रीज होता है डाउन द ग्रुप
हाँ। कौन सा? जैसे ओके ये वाला ग्रुप थर्टीन और फोर्टीन सब में।
हाँ।
देखो यार बॉइलिंग पॉइंट इस सब पे भी डिपेंड करता है कि आपका वो कैसा स्ट्रक्चर बनाया गया है। आप जब बात करते हो ना तो ये सब जीनॉन सब तो मोनोएटॉमिक है, लेकिन बोरॉन मोनोएटॉमिक नहीं है। बोरॉन का स्ट्रक्चर होता है आइकोसाहेड्रल। जीनॉन मोनोएटॉमिक है, कोई बॉन्ड बनाकर नहीं बैठा हुआ है, तो यहाँ पर ये लॉजिक लग गया। लेकिन बोरॉन का स्ट्रक्चर अगर आप गूगल में सर्च मारोगे तो एक आइकोसा मतलब एक बहुत ही खतरनाक नेटवर्क स्ट्रक्चर बना के बैठा हुआ है। मैं मतलब बना नहीं रहा हूँ, मैं रैंडम बना रहा हूँ। तो ये जो बॉइलिंग पॉइंट है इस पर भी डिपेंड करता है, आपको हर एक बॉन्ड्स को ब्रेक करना है। दिस इज जैसा आपको दिख रहा है कि सिर्फ ये बोरॉन है मोनोएटॉमिक, वैसा नहीं है ये।
Yes
Boron is forming very complex structures. So certain जैसे से नीचे जाते हैं ना, हो सकता है उतने बॉन्ड्स नहीं बनाता हो, तो आपको भले ही वो बोरॉन दिखता है, that is not boron, that is B twelve,
yes sir
got it. तो इसीलिए यहाँ पर down the group there can be variations, क्योंकि depending upon the bonding situations. This problem does not arise in noble gases because noble gases bond बनाते ही नहीं है, तो वहाँ पर आप डायरेक्टली ये बात बोल दो। यहाँ पर एक ट्रैप है, आपको दिखता बोरॉन है बट वो एक्चुअली बोरॉन कभी है ही नहीं। बोरॉन का एक क्रिस्टल स्ट्रक्चर है, गूगल में सर्च मार लो अपने आप दिख जाएगा, आइकोसाहेड्रल सर्च मारना। सो, अब बोलोगे सर फिर पता कैसे चलेगा? इसीलिए वो टोटली ऑब्जर्वेशन बेस्ड होता है, कौन सा कैसा स्ट्रक्चर बनाएगा। हम लोग तो वो सब एनसीईआरटी में उतना लिखा, जैसे ये लिखा नहीं है आइकोसाहेड्रल, तो हम लोग को जानने की जरूरत नहीं है, बट यस वो अब कौन सा स्ट्रक्चर बनाएगा ये डिसाइड करेगा कि किसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा किसका बॉइलिंग पॉइंट कम। So that becomes a total observation which you have to learn.
yes sir got
Clear है? But it is not so simple जैसा कि वो इधर दिखता है नोबल गैसेस में। हम लोग को सिंपल सा बात है, बोरॉन दिख रहा है, बोरॉन में मेटालिक बॉन्डिंग नहीं है, इट इज है ना, बोरॉन में मेटालिक बॉन्डिंग नहीं है, बोरॉन में कुछ, बोरॉन अकेला एक एटम तो होगा नहीं, तो उसमें भी कोई बॉन्ड होगा ना। वो बॉन्डिंग जब पढ़ाई करोगे तो उस पर बॉइलिंग पॉइंट डिपेंड करता है, दैट क्रिएट्स द डिफरेंस. ठीक है।
yes.